आई वी एम हलो सौरब केसे हैं आप? बस प्रणे चल रही है सौरब इस बार किस विशे पर बात की जाए? अब प्रणे हाल फिलहाल का समय क्या कहते हैं हम बहुत समय से डिसकस कर रहे हैं तो एक हमारे पास में हमने बहुत पहले भी डिसकस किया था एक किताब है 1857 की भूकम्प में फस जाता है बोलना चाहिए हाँ हाँ है ही नहीं हिंदुस्तान के पूरे इतिहास उस टाइम के इतिहास में उस टाइप के कोई भी आँखो देखा हाल नहीं है तो ये एक ही आँखो देखा हाल है जो available है उसको आज discuss करते है वाँ ये बहुत अच्छा है सौरप क्योंकि कितनी बार हम लोग जो इतिहास देखते हैं वो या तो राजे रजवाडों के दिश्टिकोंट से देखते हैं या फिर ब्रिटिशर्स के दिश्टिकोंट से देखते हैं पिछले 200 साल का तो ऐसा बहुत कम होता है कि किसी एक आम नागरिक में कुछ लिखा हो कि किस तरीके से दुनिया थी तब भारत में क्या हल चलो रही थी तो ये इस तरीके का अगर एक दिश्टिकोंट मिले तो कुछ नय सीखने मिलेगा इसलिए इस पर ही करता है विलकुल तो सही है तो ये करने के लिए इस बार हम लोग एक नई चीज़ कर रहे हैं कि हमारे साथ इस बार एक गेस्ट हैं जो कि है रोहित शर्मा रोहित हमारे लिस्नर है पुलिया बासी के काफी टाइम से सुन रहे हैं पुल्याबाजी और उन्होंने मुझे फेब्रियरी में लिखा था कि मैं भी कुछ योगदान देना चाहता हूँ और हम लोग उनने सोचा कि रोहित को इस एपिसोड में बुला जाए क्योंकि रोहित रूची रखते हैं हिंदी साहित्य में और भारती इतिहास में तो इसलिए रोहित स्वागत है आपका शुक्रिया कि आप इस पॉड़कास्ट पर आए धन्यवाद परने नमसे सौरब और रोहित खुद लेखक हैं उपन्यासकार हैं और जल्दी उनकी किताब छपने वाली है तो हम उसके अगर डीटेल्स कुछ होंगे तो जरूर अपने शोर नोट्स में देंगे ठीक है तो करते हैं शुरुआद इसी बात की तो सबसे पहले जो एक किताब है ये मराठी में लिखी गई है इसका नम है माजा प्रवास और ये किताब के लेखक जो है वो है विश्नुभट गोड से वर्साई कर तो ये वर्साई जगह से आ रहे हैं एक कॉंकन में जो एक इ और उतर भारत की और जब वो जा रहे थे तो उन्हें कोई अंदाजा नहीं था कि 1857 की जो लडाई है वो शुरू होने वाली थी तो वो जा रहे हैं अपने काका के साथ मतलब अपने ताउजी के साथ जा रहे हैं और उनका उदेश है कि वो कुछ पैसे कमा पाए काफी गरी यह हो रहा था गौलियर में और उन्होंने सुना था अपने विलिज में तो उन्होंने सोचा कि यहां तो कुछ पैसा कमा नहीं पा रहे हैं तो क्यों नहीं हम गौलियर जाएं और वहां से कुछ पैसा कमाएं वो यगन करें और पैसा कमाएं इसलिए हम जाते हैं और उस चक कुछ मेरे ख्याल से मार्च वार्च में शुरू करते हैं तो सौरभ ऐसे ये किताब उस टाइम पर नहीं लिखी थी ने ये काफी पचास-ाथ साल बाद प्रकाशित हुई थी तो उसके बारे में कुछ बताईए ना मैं हाँ तो ये वे इस किताब की कहानी भी बहुत जबरदस ही है मेरे हिसाब से तो एक तो गदर के बाद में क्योंकि गदर हुआ तो उसके बाद जो अंग्रेजों का retribution और जो उनका backlash था वो भी बहुत ही ज़्यादा जबरदस था और बहुत ही वाइलेंट था तो लोगों में बहुत डर था और लोग इन चीज़ों के बारे में बात नहीं करते थे और इसलिए जो ये author है उनको भी इस चीज़ का डर था कि भई मैं ऐसा कुछ लिखूंगा तो इसकी वज़े से हमारे उपर कुछ हो ना जाए तो उन्होंने खुद ही बोला था कि मेरे मरने के बाद ये बुक प्रकाशित की जाए तो उन्होंने बुक लिखी भी काफी टाइम बाद वो ये कहानी महानी सुनाते रहते थे तो उनके साथ किसी वेक्ती ने जिन्होंने उनकी वो कहानी सुनी उन्होंने बोला मैं ये पब्लिश करना चा सब्सक्राइ dólares और उसके बाद में ये पब्लिश हुई जाकर पिए इंस सो शे या छे या साथ में उनकी मृत्यों कि है तीन चार साल के बाद तो पूरने लेकичноaster' लोगने लिखनी शुरू करी जब तक उन्होंचे खतम करी ऐशा करनी चाहिए है और जिन्होंने पब्लिश करी उन्होंने अपनी तरफ से उसमें कुछ-कुछ चीजें घुसा भी दिया संस्क्रिट श्लोग घुजा दिया उसमें जगे जगे पर जब इन्होंने काफी matter of fact कहानी लिखी हूइ है बहुत अच्छी लिखी है उनका tone of voice बहुत अच्छा है कहानी का तो वह सब उन्होंने कुछ change कर दिया कुछ चीजें censor कर दियी scandalous चीजें थी जो उन्होंने अपनी कहानी में डाली हुई थी वो सब sensor कर दी उन्होंने कुछ से तो उसके बाद लेकिन जो publisher थे वो अच्छे थे इस sense में कि एक scholar थे उन्होंने जो original manuscript थी वो local पूने में एक संस्थान को दे दी तो वो preserved रही फिर वो जो है आजादी के बाद पहली बार फिर से प्रकाशित हुई और फिर हिंदी में प्रकाशित हुई उसके बाद पहला उसका English translation अब हुआ है जाकर सन 2005 साथ के करीबन और उसके बाद काफी लोगों ने करी है मितलब उसकी कुछ तीन English translation पिछले 15 साल में आये हैं लेकिन सिर्फी अठारो सावन की कहानी है उसको 1.500 साल लगा है अंग्रेजी में लोगों तक पहुँचने में हिंदी और मराथी में तो पहले ही लोगों तक पहुँच गी थी और रोहित आपको क्या लगता है ये 24 साल के बाद उन्होंने लिखी दिये किताब तो लगता है इसमें कुछ मनगढंद बात तो नहीं होगी कि 24 साल बाद उन्होंने अच्छे से याद रखी होगी चीजे हाँ एक तो ये पुरोहित थे इनका काम ही ये था कि ग्रंथ पे ग्रंथ याद करके और अपनी पुरोहित ग्री का ये काम करना तो मुझे लगता है कि याददाश के तो पर तो उनकी याददाश त अच्छी रही होगी और दूसरा ये कि उनका व्यक्तिगत कोई कारण नहीं दिखता कि उन्होंने कुछ ऐसा करने की कोशिश की हो जो कि उनकी नजरों के सामने न घुटाओ या उनको याद न हो क्योंकि वो खुद ही नहीं चाहते थे कि उनके जीवनकाल में ये चपे मुझे नहीं लगता कि वो चाहते भी थे कि कुछ नाम हो उनका इससे और और आइटिंक जो प्रयास भी था वो उनके जो यजमान थे जिन्नोंने ये किताब चपवाई थी पहली बार वो चाहते थे कि ये अपने इस अनुभाव को लिखे न कि ये खुद ऐसे मनलब लेखक चाहते थे कि मैं लिखे तो मुझे लगता है कि उनके उन्होंने जो लिखा होगा वो उनकी सोच के हिसाब से काफी ऑथेंटिक रहा होगा और मुझे भी लगता है तो इसे कह सकते हम लोग की एक ट्रैवलोग है ना सौरव की फर्स नॉर्मल इंडियन का ट्रैवलोग अबूट दे 1857 वर्स है विल्कुल फर्स एन उनली तो ये ट्रैवलोग है और मतलब इसे अगर आप इतिहास के ब्रांच में कहें तो इसे सबॉल्टन हिस्टरी कहता है ना क्योंकि वही एक कॉमन इंडियन की कहानी है वो ना तो किसी राजा रजवाडे से रिलेटेड है तो वो बस बता रहे हैं कि क्या हुआ था 1857 में और किस तरीके से अंग्रेज और कई सारे जो भारत की प्रिंसिपालिटी से उनके वेच कैसे जड़प हुई उसके बारे में वो कहानी बता रहे है बिल्कुल अपने पॉइंट अफ यू से बताते हैं और सब कुछ प्राइमरी नहीं है कुछ काफी चीज़ें वो अपनी आखों देखी बता रहे हैं और काफी चीज़ें जो उसी समय वो सुन रहे है जैसे घटना घट रही है तो जो गॉसिप नेटवर्क उनको चीज़ें बता रहा है वो भी उन्होंने डॉकुमेंट करी है तो बहुत ही दिल्चस्प है ना ऐसा जनरली हमें इतिहास में तो पढ़ने मिलता ही नहीं है हम लोग सिर्फ कोई इंपोर्टन लोगों की किताबे पढ़ता है तो ये इसलिए इंटरेस्टिंग है और इस टाइप का जो लिट्रेचर है इसलिए सबॉल्टन इस्टि कहते हैं ये काफी पॉपिलर हुआ है इतिहास में आजकल तो इसलिए हम लोग इसके बारे में चर्चा करना जाते हैं तो ठीक है अभी हम लोग आ जाते हैं उनकी जर्नी पर हम लोग ऐसा करते हैं वो जिस तरीके से ये जर्नी लेते हैं उसी के बारे में डिसकस करते हैं और वो करते करते हम लोग 1857 की लड़ाई के बारे में भी आएंगे तो पहले तो सौरब और रोहित मुझे बहुत इंट्रेस्टिंग लगा कि कैसे वो हिंदुस्तान जो शब्द है उसका प्रयोग करते हैं उत्तर भारत को डिनोट करने के लिए आजकल के टाइम पे हम लोग जब हिंदुस्तान कहते हैं आप भारत कहते हैं तो शायद हम लोग पूरा इंडिया के बारे में हम लोग refer कर रहे हैं पर वो जब प्रयोग करते हैं हिंदुस्तान का वो सिर्फ सत्पुड़ा के नॉर्थ में जो भी है उसके बारे में तो ये आपने notice किया क्या? बिलकुल मैंने तो बिलकुल notice किया क्योंकि वो एकदम बोलते हैं कि मैं हिंदुस्तान जा रहा हूँ तो फिर आप कोई दिमाग में ये आता है कि उनके दिमाग में वो कहा रहते थे ये वो लिखते नहीं है लेकिन ये सवाल आता है आपके दिमाग में और अब जैसे क्योंकि तुम भी उसी एरिया के हो तो तुम ऐसे देखते हो कि पूरे उत्तर भारत को तो इसको मैं ऐसे बोल सकता हूँ ये चीज़ मैंने अपने पिताजी को बताए थी यह हिंदुस्तान शब्द जो है यह बीच में I think जो जिसको आजकल modern cow belt कहते है न वो जो एरिया है वो हिंदुस्तान है जो बिसिकली गंगा जमुना वाला एरिया है और सिर्फ गंगा जमुना वाला नहीं क्योंकि मेरे खाल से उसमें दिल्ली तक तो जमुना है इक है पर इव पूरा एक हिंदुस्तान या भारत की जो परिकल्पना है I think वो उस समय लोगों के विचार में नहीं हो सकती क्योंकि वो बहुत ही राजे रजवानों को ही अपनी सीमा समख से ते रहे यह तो एक बहुत बड़ा प्रवास है अपने शेत्र से दक्षण से even अगर आज की बात करें तो महराश्च्र को भी दक्षण में नहीं गिना जाएगा शाया तो उस समय दक्षण से आप हिंदुस्तान जाएगा और लेकिन जबकि बुक में जो ऑथर हैं वो काफी बार अपने आपको बोलते हैं मैं दक्षण का ब्रहामन हूं तो वो खुद को जरूर दक्षण क मानते हैं तो एक और दिल्चस्ट बात इसमें ये थी सौरप की हिंदुस्तान जाना बहुत बड़ी बात थी इनके जो किताब अगर देखे तो बहुत ही मतलब जोखिम बरा काम है ऐसे लगता है क्योंकि वो बार-बार कहते हैं कि मैं जा रहा हूं पता नहीं क्या होगा वा एक साल में अगर आप नहीं है तो और आप इतनी जोखिम बरा काम क्यों कर रहे हो मैं वो भरत और राम की कहानी की बारे में बोलते हैं जैसे आप वनवास जा रहे हैं और मैं भरत की तरह आपको रोक नहीं पाया तो ये मुझे बहुत इंट्रेसिंग लगा कि हिंदुस्ता जाना इतना मतलब जोखिम बरा काम पागया और जोखिम बरा था वी वैसे वो मूवी फ्लॉप हो गई पर वो मूवी के नाम में भी वो छुपा है ठग्स ऑफ हिंदुस्तान आई थी अचा हाँ लेकिन वो मूवी सही समय की है कि उस समय ठगी थी ना जिसको अंग्रेजों ने बहुत ही मुश्किल से खतम किया था और ठग लोग बिसिकली डकैट नहीं बोलना चाहिए डकैट लोग तो मतलब वो बिसिकली रागीर लोगों को मार करके उनकी चीज़ें चुरा लेते थे आधकर हम ठग को कॉनमें टाइप समझते ना जो कि आपको बेवकूफ बनाते हैं पर वो ठग लोग वैसे होते थे लेकिन आपको एक्चली वो लोग रुमाल से मार करके जैसे कहके थे हैं और फिर आपकी चीज़ रास्ते में चुरा लेंगे तो रास्ते में मतलब ट्रैव हो जाता है या कुछ हो जाता है तो यह काफी डर है डर था और मैं खहल से मैं तर्यलिस्टिक डर था और ये डकैती पर और चर्चा करेंगे, क्योंकि मुझे तो लगता है उनका सबसे बड़ा डर ड़कैत के लोगों से ही था, डकैत और ठख लोगों से, ना की अंग्रेजों से ऐसा लगता है। बहुत बार वो इसका जिक्र करते हैं। तो इतना बड़ा जो डिस्टंस है वो शायद एक गाड़ी से तो ट्रैवल नहीं कर सकते तो वो एक रिले टाइप की थी मतलब एक वो गाड़ी भाड़े पे लेते थे बैल गाड़ी और वो जाती थी पहले उन्हों पूने तक उन्हें ले गई फिर वो गाड़ी बदली और क और बीच में सराय वराय भी बड़े इंटरस्टिंग है जहां पर रुखते रहते हैं वो भी आजकल वैसी चीज़ें अब खतम हो गई है पर वो बुक में वो काफी अच्छे से मेंशन करते हैं कि वो किन्स टाइप की जगों पर रहते थे और वहीं पर सारी गॉसिप मिलती थे सरकार ने तो वो बुए इंटरस्टिंग था कि सरकार का काम यह था और ब्रिटिशर के लिए तो अफीम बहुत ज़रूरी थी ना विलकुल विलकुल और सिर्फ वो समय ब्रिटिशर ने बनाए होगे लेकिन पहले भी कहानी सुनाई पुराने राजाओं के जो भी अच् के राजा थे लेकिन पूरा जो मध्यकाल था उसमें चाहिए ट्रैवल इतनी मुश्किल चीज़ थी कि कोई भी अकर ट्रैवल असान कर दे ट्रैवल को सेफ या प्रिडिक्टेबल बना दे तो उससे एकॉनमी और लोगों की जिंदगी दोनों पे बहुत ज़्यादा फरक प कानी मिलने की है तो उन्होंने बतायाना की क काना बनाने का सामान नहीं है तो खरीदकर खाना खुद बनाना यह तरीका जो मोटा खर्चा, जो जादा खर्चे लिया हिस्सा था, वो सफर किस तरीके से किया जा उस पर था, क्योंकि बाकी सारी चीज़ें, जैसे रहना हर जगे, अगर सराय है तो सराय, नहीं तो किसी का चबूत रह या किसी का घर, सब कुछ मिल जाता था, जिसके लिए कुछ आपक निकालने की जरूरत नहीं पड़ते हैं, बिलकुल, और उनके शायद बहुत अच्छे कॉंटेक्ट्स भी थे, क्योंकि उनके जो ताउजी है, जो जिनके साथ वो जा रहे हैं, उनकी, अब ठोड़ा कंटेक्स देख लेता हैं, सौरभ और रोहित, क्योंकि उससे बहतर होग जहांसी है, बिठूर है, कानपूर के पास, तो यहाँ पर यह सब जो प्रिंसिपैलिटीज हैं, इन पर राज मराठा रूलर्स का हैं, तो होलकर हैं, और फिर शिंदे हैं, जिसे हम सिंदिया कहते हैं आज सकल गॉलियर में, यह सब लोग हैं, तो उनका, और क्योंकि यह भी मराठी हैं, तो इनके जो कुछ दाउजी है, वो भी बिठूर में काफी समय व्यतीत किया था उन्होंने, तो उनके काफी कांटेक्ट्स हैं, नौर्थ इंडिया में भी, तो कई जगहे पर वो जहां जाटे हैं, वो कांटेक्ट ढूनके उनके घर में रहते हैं, तो इसलिए पिता जी के सीनियर थे यग्च शाला में। अधोर में जब वो काम करते थे अर उन्होंने राणी जासी जो की बचपन में उनका नाम चभीली था तो उन्होंने चभीली को देखा हुआ था कि किस तरह से वो बड़ी हुई किस तरह से किस तरह की लड़की थी वो वगरा उनके ताउ जी को first hand knowledge है और वो वो चीज अपनी book में लिखते हैं और जितना मुझे पता चला है कि यही book है प्रने जो की source है रानी जहांसी की जो character का काफी जगों पर जो कि वो कैसे character की थी character का primary source यही book है और वो ही मुझे बहुत दिल्चास लगा जैसे वो आप कोई भी serial देखे उसमें वो बता देना कि कैसे वो practice कर रहे हैं बचपन से ही उन्हें interest आश तलवार बाजी में और घोडा वगरे वो सब चीजें इसी किताब से आई हैं बिल्कुल बिल्कुल जो अच्छे writers हैं उन लोगों ने यह पहले से ही पकड़ रखी थी चीज़ें इस book की obviously I mean हम जैसे लोगों को बाद में पता चली हैं लेकिन पढ़ने वाले लोग हैं वो बहुत शुरू से जानते हैं और यह सारा का सारा जो character है वो उसी book में से निकल के आया है बिल्कुल और even जो image है रानी जासी की कि इस तरह से वो घोडे पे जाती है यह सब book का नतीज़ा है बिल्कुल और वैसे हम लोग चर्चा कर रहे थे travel की तो एक और अच्छी बात थी उन्होंने यह जो भील villages है उनके बारे में जिक्र किया है और यह भी थोड़ा authentically उन्होंने बता है क्योंकि सौरब मेरा तो गाव इंदौर है तो मेरी मम्मी काफी बताती थी वो काफी travel किया है उन्होंने चोटे-चोटे गाव में इंदौर के around तो वहाँ पर भी काफी भील जो ट्राइबल्स हैं उनके गाव अभी भी थे तो इस कहानी में भी वो बार-बार बताते हैं कि कैसे भील ट्राइबल्स के बीच में उन्होंने उनके साथ अच्छा वैवार भी किया था भी लोगों ने तो वो सब बताते हैं इस कहानी में तो मुझे interesting लगा वो ठीक है तो अब जाते हैं सौरा पहले उनका पहले तो पूने पहुंचते हैं पूने में कुछ खास होता नहीं है पूने से वो जाते हैं फिर एक important destination आता है महू जहां पे camp है Britishers का भी और वहां पे बहुत बड़ी army है तो महू में क्या होता है उसके बारे में बताते हैं बिलकुल बिलकुल और महू में उनको सबसे पहले basically पता चलता है कि गदर आने वाला है यह interesting चीज़ है और वो उनकी first hand knowledge नहीं है जैसा मैंने बुला कि सराय जो है वो basically जो है उनके gossip network थे तो वहां पर उनको basically एक soldier मिलते हैं जो कि आ रहे होते हैं और वो soldier शायद उनहीं की cast के हैं तो उनको advise करते हैं कि भई आगे मत जाओ अब आगे सब गरबड़ी होने वाली है और यह तीन दिन पहले और यह book में मुझे एक book में एक trutty है जो कि शायद उसको ज़्यादा authentic बनाती है कि वो काफी उनकी date एक्दम exact है उनको 7 वो ऐसा लिखते हैं कि हमें 7 June को soldier मिलता और वो बोलता है कि जून को जो है mutiny शुरू मनवाली है और आजकल obviously हम जो dates देखते हैं वो 7 obviously 10 मही है जब mutiny शुरू ही तो उनको वो शायद एक offset है एक महीने का हो सकता है उनको याद नहीं रहा हो उन्होंने 25 साल बाचीज लिखी मही का जून होना कोई बड़ी बात नहीं है और ये भी हो सकता है कि उनके दिमाग में शायद हिंदी के महीने हो और उससे वो अंग्रेजी महीने translate होने में उपर नीचे हो सकती है चीज लेकिन उनका बेट काफी accurate है अपनी बुक में हाँ ये बहुत interesting point है मैं भी सोच रहा था कि जून-जून क्यों बोल रहे हैं जबकि 10 मही को शुरुआत हुई थी पर शायद हाँ एक तुरुटी है इस बुक में और मुझे सबसे interesting उसमें चीज ये लगी कि हमें दो-तीन interesting है एक ही नहीं दो-तीन जो कहानी सुनते हैं soldiers उसमें दो-तीन interesting चीज है अभी जो हमने किताबों में अपनी school textbooks में history पड़ी हुई है उनसे या तो match करती है या कुछ चीजें नहीं करती है या फिर बाकी भी जो हम सुनते रहते हैं हमारे gossip network में कि क्या history रही होगी तो यह जो हम सुनते हैं अभी कभी चीज की भई बहुत ही planned ये rebellion होने वाला था और बहुत ही planned war थी और mangalpande ने जल्दी कर दी थी अच्छा ये at least मैंने सुना है बाकी लोग कितना मानते हैं मानते पर मैंने ऐसा सुना हूँ तो ये book पढ़के मुझे पहली बार लगा कि इनको कोई advance में warning दे रहा है तीन दिन पहले बहुत है तीन दिन बाद होने वाला है ठीक है और ये एक जगे नहीं दो जगे corroborate करते हैं बुक में बाद में ये एक और incident बताते हैं कि जहासी में जो resident है अंग्रेजों का वो रानी जहासी को जाकर बोलता है कि भाईया नौ तारीक को कि भाईया कल होने वाली है गरबर तो हम आपकी शरण में आज ही आ जाते हैं वरना ये लोग हमको मार देंगे तो यानि काफी लोगों को पता था एवन अंग्रेजों को पता था कि अगले दिन कुछ होने वाला है ठीक है तो इसलिए सिर्फ ऐसा नहीं है कि मंगल पांडे ने उस दिन जो है कोई मतलब pull the trigger जिसको कहते है हिंदी में अंग्रेजी में कि जल्दी से कर दिया था या कुछ था वो डेट तो काफी उनकी जो है वो पहले इंसान होंगे गोली चलाने वाले लेकिन वो डेट तो तै थी यह एक बड़ी इंटरस्टिंग चीज लगी दूसरी जो हम वो सुनते हैं कि बेसिकली जो चर्बी वाली जो चीज थी कि कार्तूस की चर्बी जो है एक बड़ा रीजन था वो यह वैलिडेट करती है हाँ बिलकुल काफी बड़ा कारण वही था यह लिखती है कि अल्मूस्ट वही मेन कारण ही था यह पुछ तक वो बोलती है और साथ में जो पिछले जो कारण है यह तो तातकालिक कारण की बात कर सकते हैं क्योंकि यह भी बताते हैं कि जो कई सारे रजवाडों को कलकत्ता बुलाया था अंग्रेजों ने क्योंकि उन्हें देख रहा था कि यह कुछ अन्रेस्ट चल रहा है और फिर उन्होंने जो 1856 का जो विद्वा पुनर विवा का कानून और फिर जो अगर कोई क्रिश्चन बन जाता है घर में से तो उसकी संपत्ती सुरक्षित रहेगी इस तरीके कानून के बारे में अंग्रेजे नो इन रजवाडों को कलकत्ता में बताया था जो 84 चीजों की एक फैरिस्ट बनाई थी जिससे कि बहुत से और एक इंट्रेस्टिंग बात है कि जब अंग्रेजों ने जिन रजवाडों को बुलाया था उन में नाना साहब और अपने लखनों की हजरत बेगम और रानी जासी इन तीनों को नहीं बुलाया गया था क्योंकि इनों को उन्होंने पहले ही कन्नी काट दी थी बेसिकली तो वो भी दिखता है कि जो पर्सनल इनके रीजन्स थे वो भी बहुत स्ट्रॉंग थे तो ये तीनों लोग ऐसा नहीं है कि इनके तीनों के बहुत स्ट्रॉंग पर्सनल रीजन्स थे लड़ाई में घुसने के लिए और लेकिन एक ओवराल जैसा तुमने बोला जो चीज वो मतलब उनके जो बुक में भी सोलजर के नेरेटिव में बहुत ही क्लियर है कि एक ओवराल ओवराल नेरेटिव बन रहा था कि ये कार्तूस एक इमेडियेट ट्रिगर बिलकुल ठीक बोला लेकिन और सभी कुछ धर्म से इंटर्फेरेंस से रिलेटिड मतलब इंटरेस्टिंग बात है कि ऐसा नहीं कि एक भारत है और हम लोग भारत की आजादी के लिए लड़ रहे हैं वैसी बात नहीं थी पर ये कारण था कि ये हमारे धर्म में हस्तक्षेप कर रहे हैं और शायद हमारे धर्म को खतम कर देंगे हिंदू और मुसल्मानों दोनों को ऐसे लग रहा था और इसलिए ये बड़ा कारण बना इस गदर के लिए और एक और कारण था सौरब और रोइद ये जो सम्मिलन हो जाएगा ब्रिटिश इंडिया से तो ये एक बहुत बड़ा कारण था और साथ ऐसे मध्य भारत में प्रिंसिपैलिटीस थे जिनको ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत मिलाना चाहते थे ब्रिटिश भारत में तो अब्वियसली ये भी लोगों को मानने नहीं था और इसलिए धासी की रानी हो या फिर और भी जो नाना साहेब पेशवा वगरे इन लोगों का एक कारण था ये भी एक कारण था कि वो इस से ब्रिटिशर से लड़ने वाले थे इस बारे में बिल्कुल और मुझे उसमें वो बहुत अच्छों मदब जो कहानी बताई उसमें जो एक मुस्लिम राजा जो बोलते हैं कि भई और अंग्रेजों ने काफी उस समय पे अल्मुस्ट एक साथ दोनों हिंदू और मुस्लिम दोनों लोगों को लगा कि हमारा धरम खत्रे में है ठीक है ऐसा थी कि कि किसी एक को लगा तो दूसरे को नहीं लगा और वो काफी अच्छी चीज़ बोलता है कि कहता है भई हम यहां हिंदू मुसल्मान भी इतने रहते हैं हम लोग टेरिटरी के लिए लड़ाई करते हैं आपस में धरम की लड़ाई नहीं करते हैं और वो काफी स्पेसिफिकली मेंशन भी करते हैं कि एक राजा ने की आशायद औरंगजेब को रेफर कर रहे हैं कि एक राइशा ने काफी अपना धरम फिलाने की कोशिश की तो देख लो उसका क्या हाल हो गया मुगल एंपायर खतम होने लगा तो उन्होंने बोला कि एक ने किया और वो पूरे हिंदुस्तान को उस समय वो कहते थे कि दिखता है कि वो गल्ती की उन्होंने तो तुम क्यों कर रहे हो हम लोग यहाप में लड़ाई जगड़ा है बहुत चीजों से करते हैं लेकिन कभी किसी के पर्सनल धरम में इंटरफेरेंस नहीं करते हैं और उस समय लगता है कि वो इस्ट इंडिया कंपनी को लेकिन काफी यह चीज दिमाग में थी और वो लोग I think काफी Christian Missionaries वगारा के साथ में inspired होके उनको promote तो करी रहे थे ऐसा दिखता है कि वो लोग करना चाहते थे और खासकर यह कार्तूस वाली जो चीज है यह चीज मतलब British Parliament तक वगारा में डिसकस हुई और उन्होंने अपना नुमाइंदा भी भेजा सब भेजा लेकिन उन्होंने लाइन बाद में लिखी हुई थी मेरे को बहुत अच्छी लगी थी कि ना इरान ने किया ना शाहे रूस ने अंग्रेज को तभा किया कार्तूस ने यह सौरब शायद बहादूर शाह जफर की पोएट ली है अच्छा इस इट तो बहादूर शाह जफर तो काफी नामी गिरामी पोएट भी थे तो उन्होंने लिखाया है यह अच्छा अच्छा वाँ और अप्रने जैसे आपने डॉक्टरिन ओफ लैप्स की बात की यहां एक इंट्रेस्टिंग बात है कि जो डॉक्टरिन ओफ लैप्स से जो राजा है वो प्रभावित होता है लेकिन ये चीज उसकी जनता को भी अच्छी नहीं लगती है तो भले ही राजा कैसा भी रहा हो जैसे अवद के जब वाजिर अली शाह को कलकत्ता उन्होंने भेज के और उनका राज़ ले लिया तो अवद के बहुत सारे लोग बंगाल की रेजिमेंट में थे जो इस बात से बिलकुल खुश नहीं थे तो मतलब जनता अभी भी अंग्रेजों को विदेशी ही मानती है और अपने राजा कैसे भी हो उन्हें अपना मानती है तो उनके सुख दुख से उन्हें ज़्यादा फरक पड़ता है और यह चीज़ वहाँ पर बार बार दिखती है कि लोगों को अपने राजा पसंद है कि उनको लगता है कि यह हमारे है यह एक फीलिंग है लोगों में पर थोड़ा criticism भी है अपने राजा होगा कि जैसे वो कहते हैं कि Britishers की अंडर थोड़ा जो law and order है वो काफी बहतर है ऐसा कहते हैं ना इसमें हाँ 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 इस मामले में यह विश्णो जी जिन्होंने भूक लिखिये यह जबरदस्त है यह काफी जिसको बोलते है ना ऐसा नहीं है कि cheerleader टाइप है जो काफी उनको अच्छा लगता है कि धर्म के लिए लड़ाई हो रही है लेकिन वो जहां पर भी उनको लगता है कि एक तरह से धर्म युद नहीं हो रहा है तो वो काफी criticize करते हैं कि जहां पर और जो भी उनको weakness लगती है वो सीधे-सीधे बोल देते तो इस मामले में काफी जिसको बोलते हैं एक impartial spectator की feeling आती है author से ऐसा नहीं है कि वो काफी सिर्फ अंग्रेजों को बुरा बोलना चाहते ह और अपने लोगों को अच्छा ऐसा ऐसा नहीं दिखता है और वो चाहते हैं कि अंग्रेज हारें और उनको लगता भी है कि अगर कोई धर्म की लड़ाई हो रही है तो अच्छी बात है ये उनके दिमाग में है लेकिन उनको लगता है कि अगर कोई चीज़े weakness है या कुछ गलत कर रहे हैं तो जैसे जो गदर करने के लिए जितने भी सैनिक हैं वो काफी अन्रूली है और किसी को भी मार देते हैं ये चीज़ इनको अच्छी नहीं लगती है तो बार-बार mention करते हैं कि निहत्य लोगों को मार दिया, पोस्टमैन को मार दिया, कहीं भी बूट पार् करें लेकिन वो जाके कराते हैं तो ये उन्हों से एक दो जगे पर mention किया है कि जो सैनिक थे वो बहुत ज़्यादा ना committed है ना ही बहुत ज़्यादा loyal है और discipline तो बिलकुल ही नहीं है और भले गदर के सैनिक भारतिये हैं पर इन्हें उनसे भी भाय लगता है हाँ हाँ बिलक कि ये मतलब यही एक बहुत बड़ा कारण रहा है इस संग्राम का इस विद्रो का कि एक organized mentality वाले लोग नहीं थे हाँ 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 बिलकुल तो इसमें एक और बात mention करनी चाहिए इस बारे में एक सौरब की जो बीबीगर एक massacre था उसके बारे में बात कर लेते हैं तो जैसे व कानपूर के पास मतलब बिठूर में जहाँ पर नाना साहिब पेशवा का राज था तो वहाँ पर वो लोग थोड़े करीबन 150 Britishers और बच्चों को कैद कर लेते हैं जब एक siege of कानपूर होता है तब कबजे में कर लेते हैं तो नाना साहिब पेशवा की आर्मी जो है पहले Britishers इसको खदेड देती है कानपूर से तो ये काफी victories ऐसा हो जाता है और काफी जोशो उल्लास होता है कानपूर में celebration होता है इसका पर उसके बाद जो है एक massacre भी हो जाता है और 150 Britishers की बच्चे और और आरतों को मार दिया जाता है इन सैनिको द्वारा नाना साहिब पेशवा की और ये बहुत बड़ा कलंक हो जाता है क्योंकि वार में भी एक कानून था कि ऐसा नहीं होगा पर इस कानून को break कर दिया जाता है और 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 तो बच्चो को मारा जाता है इसकी बारे में भी काफी तोड़ी आलोचना करते हैं इस किताब में भी और इस वज़़े से नाना स पूबलते हैं कि नना सहम नाativas लेकिन उसके बावजूद सायनिक जाकर उनको लोगों काय he और आर्वो में डिसिप्लिन भी नहीं था कि आप अपनी लीडर्शिप की बाती नहीं सुनते है यह इंट्रेस्टिंग था और अचली यह बहुत सारी जगे आया है यही इन्डिसिप्लिन कालपी की लडाई हो या बीबी कर कांड हो या सत्ती चारा कांड हो जो राजा इखटे हुए हैं वो अलग-अलग दिशाओं में अब अलग-अलग निर्ने ले रहे हैं अच्छा क्या इंट्रेस्टिंग लगा यह मुझे मालूम निथा जैसे वो तात्या टोपे जाके जो हफ्ता वसूली करते हैं हर जगे लड़ाई लड़नी है तो पैसे तो चाहिए तो वो अपने लोगों के पास जाते हैं और उनमें से एक राजा मना भी कर देता है तो वो उनकी सेना को हराते हैं और उसके बाद उनसे पैसे लेकर बेएं से जाते हैं अच्छी बाद एक कोई तो ढ़े को test था ही नहीं से तर माराथो में ही शिंदे जो थे वो ज्हासी से लड़ रहे थे तो शिंदे प्रिंसिपालिटी ने सपोर्ट किया था ब्रिटिशर्स को तो काफी ये थोड़ा स्प्रेड आउट था और ऐसा कोई एक कंट्रोल नहीं था जैसा हम लोग हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि भादूर शाह जफर के लिए सब लोग लड़ रहे थे इससे की ब्रिटिशर्स अपने दखलना दे इस बज़े से तो ये तो बात हो गई क्या हुआ था महू में और क्या वो बात सुन रहे थे किस तरीके से 1857 की लड़ाई शुरू हो रही थी फिर उसके बाद वो पहुँच जाते हैं उज्जैन से होते हुए ग्वालियर अब ग्वालियर उनका सबसे important destination था मकाम था शुरूआत में क्योंकि वहाँ पर एक बड़ा यगन होने वाला था वैज़ा भाई साहब कर रही थी तो इस वज़े से वो गए थे तो वहाँ पर होता है वो यगन और उसके बाद उनको पता पढ़ता है कि अरे जहासी में भी कुछ और होने वाला है और शायद जहासी थोड़ा safe भी रहेगा तो इसलिए वह जहासी चले जाते हैं है ना सौरफ ऐसा ही था ना बिलकुर उनको उनको वेसिकली लगता है कि बाकी सब जगे तो लड़ाई अब आने वाली है और उनको ऐसा लगा कि शायद जहासी में नहीं आएगी क्यूंकि उनको कोई वज़ा नहीं लगी जहासी में आने के और प्लस उनके काका क्यूंकि जो है रानी जहासी के पिता जी को जानते थे तो उनको लगा वहाँ जाना ठीक रहेगा क्योंकि अब रानी जहांसी के जो पिता थे वो वहाँ के राजरिशी हो गए थे तो उन्हें लगा कि वहाँ जाकर कि अटलीस्ट उनका कुछ हो सकता है वो भी वहाँ जाएंगे तो रानी जहांसी उस समय तक रानी जहांसी अब रानी बन गई थी रानी तो वो पहले से थी लेकिन control तो resident के पास चला गया था उनके husband की death के बाद तो वो उनको लगा कि वो वहाँ जाएंगे तो उनको फिर वहाँ पे भी कुछ मिल सकता है तो I think इसलिए वो लोग दोनों वज़े से मेरे काल से जहांसी गए एक तो familiarity और प्लस उनने लगा कि ये safe जगा पर इनकी किस्वत थी वो जहां जाते थे लड़ाई उनके पीछे तो इस बारे में थोड़ा जहासी का background देख लेता है जहासी बहुत दी interesting story का part है और जहासी के बारे में काफी विस्तृत विशलेशन और विवरन भी दिया है उनोंने तो जहासी एक क्यों important था पहले तो वो समझ लेता है तो कानी में भी कहते हैं कि जैसे जब पेश्वा पेश्वाई थी और पेश्वाई के काफी सरदार थे कई जगे पे जैसे गौलियर में शिंदे इंदॉर में होलकर वगेरे तो ये काफी बुंदेल खंड और ये एरिया काफी important था मराटो के लिए काफी revenue भी आता था उनसे तो पेश्वाई ने decide कि क्योंकि शिंदे बहुत powerful हो सकता है North India में तो इसलिए उनोंने एक शिवरामभाव पारुलेकर को जहासी में एक अलग principality दे दी जिसे की तोड़ा balance out हो जाए power का तो ये भी आप देख रहे हैं कि पेश्वाई का भी control नहीं था काफी dominant, काफी सरदार थे जो अपनी मनमर्जी काफी कर सकते थे तो इसलिए उनोंने decide कि जहासी को एक important center बनाया जाए इसी सिफ्रणे वो भी दिखता है कि वो rivalry जो है वो structural built-in थी कि सिंधिया और अमें गॉालियर और जहासी के बीच की rivalry वो होनी नहीं थी और वो दोनों शायद कभी भी लड़ाई में एक side पर नहीं जाएंगे हाँ ये interesting था और वो कहते हैं सौरब जहासी बहुत बड़ा शहर था उस time पर वो तो कहते हैं उसे कहते हैं उत्तर भारत का पूने है और बहुत सारे वो कहते हैं कि और उस समय कोई उनको पास census data थोड़ी रहे गा लेकिन उनको लगता है कि वहाँ पे 15 लाख की population थी जहासी की उस time पर आज की population census data बोलता है 5 लाख चुटा होगे उससे दिखता भी है कि जहासी का पतन कैसे हुआ है modern time में और मुझे लगता ठीक है 15 नहीं अगर उस time पर भी 5 लाख हो तो as a share of population उस समय बुरे हिंदुस्तान की population मेरे हिसाब से 15-20 करोड से ज्यादा थोड़ी रही होगी बिल्कुल तो वो कहते हैं कि जहासी में फिर से मतलब जो राज है तो एक मराठा सरदार का ही है तो वो बात कर रहे हैं कि कैसे जहासी बड़ा शहर है वहाँ पर बहुत अच्छी एक लाइबरेरी भी है पुस्तकाले हैं वहाँ पर ऐसी ऐसी किताबे हैं जो और कहीं नहीं मिलती और किताबों को पढ़ने के लिए दूर दराज से लोग आते हैं तो ये भी मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा कि जहासी इतना महत्वपूर्ण था इतना इंटेलेक्चुल कैपिटल जैसा भी ताउसे एरिया का बिल्कुल बिल्कुल जहासी का तो बहुत अच्छा डिक्रिप्शन है और उन्होंने ये भी बताया कि जहासी का जो राज चल रहा था वो भी काफी अच्छी तरीके से चल रहा था मतलब चोरियां वगर बहुत कम होती थी और जो जो लॉइन ओर्डर था काफी अच्छे तरीके से मेंटेन किया जा रहा था तो नसर्फ वो शहर की तारीफ करते हैं वो वहां के राज-काज की भी काफी तारीफ करते हैं जब वो जहासी जाते हैं और यह जो एक personal memoir पढ़ने का एक जो interesting चीज होता है कोई serious historian ऐसी सब नहीं लिखेगा पर यह वहां की gossip भी mention करते हैं प्रणे तो जो मुझे बड़ा interesting लगा कि जो राणी जहासी के husband थे वो काफी उमर वाले थे उनकी second wife थी लक्षमी भाई जो थी जिनका नाम शादी के बाद लक्षमी भाई हो गया लक्षमी उनकी second wife थी और वो लिखते हैं कि कैसे लोग उनसे अपनी बेटी की शादी नहीं कराना चाहते थे क्योंकि वो अकसर महिलाओं के कपड़े पहनते थे और cross dressing में believe करते थे तो वो obviously scandalous चीज थी उस नमारे के लिए और वो सब इस टाइप की juicy details भी है इस book में गंगाधर बाबा उनका नाम था जैसे इस किता में कहते हैं पर और उसमें एक और बात कहते हैं सौरब जुड़ी होई कि उनकी जो शादी होई थी उसके लिए जो राजा थे उन्हें पैसे देने पड़े थे मरोपन तामबे गोजो की पिताजी थे ने ने पैसे देने नहीं पड़े थे नोने कहा था कि मैं पैसे wave off करता हूँ उन्हें एक्सपेक्टेशन था कि आप इसको बोलते हैं तो ये पहले भी और जगों पर भी देखा हुआ है कि लोग खास कर जब कोई रिष्टा है तो लड़की के लिए पैसे मिलना भी ब्राइट प्राइस जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं हिंदी में पता है निसका वर्ड ही क्या रहेगा लड़की देती है लड़के को लेकिन वहाँ पर उलटा था तो सिर्फ लक्ष्मी भाई के पिता जी ने एकी शरत रखी थी कि खर्चा आप शादी का उठा लिजे और मेरे को वहाँ पर एक अच्छी पोस्ट दे दीजे जहासी में तो यह जो चीजे तो इससे लगता है कि शायद जो दहेज की भी जो हिस्ट्री है वो इतनी आमिन ऐसा नहीं है कि यह कोई प्रथा तो हमेशा से रही होगी लेकिन यूनिफॉर्मली सब तबकों में रही शायद जो इसका जो इविल है वो थोड़ा ज्यादा मॉडर्न है सही कह रहा है तो यह इंट्रेस्टिंग था तो ठीक है अब जहासी में यह तो हो गया थोड़ा जहासी का विवरन उसके बाद जहासी में हुआ क्या एक्जाक्ली सौरब तो जहासी में तो अबिसली यह पहुचे और जहासी पे अब अंग्रेज लोग जो हैं चड़ाई करने वाले हैं यह पहुचे तब यह पहुचे तो काफी पहले और वहां काफी समय से रह रहे थे और एक इंट्रेस्टिंग चीज वहां पे लगी कि जो कि एक रानी जहासी बहुत ही कॉंपिटेंट इन्होंने लीडर वगरा दिखाई है और वो काफी जिसको कहते हैं मतलब सामने बढ़कर उनको तलवार चलानी भी आती है अपनी वो फोर्ट वगरा को भी उन्होंने पहले से पुक्ता कर लिया क्योंकि वो एक्सपेक्ट करी रही थी कि लड़ाई आने वाली है लेकिन इस लड़ाई बड़ाई के बीच में जो इतना ज्यादा समय रानी जहासी लगा रही है यग्य कराने में और पूजा पाठ में वो मुझे देखके वो देखके लगता है ना कि अब अब इतना पैसा और समय इन चीजों में लगा रही है उनको लगता था कि इन से मैं लड़ाई जीचाओं तो ये भी एक उस समय के मुझे लगता है कि राजाओं की कमजोरी दिखती है कि वो अपना समय और अपने पैसा गलत जगह पर खर्च कर रहे है पर सौरब यही तो यह उस तक बता रही है कि हजारों हजार ब्रामन जो हैं इस तरीके के यग में जा रहे हैं और वो पूरी तरह आश्रित हैं इसी तरीके के कर्म कांड पर उनका और कोई जीविका का साधन ही नहीं है बिल्कुल वो तकीन बात है लेकिन इससे समझ में आता है ना कि आमिन जो राजाओं का जो समय और पैसा दोनों की बरबादी है ना लेकिन तो आप एज़े आप जीते हैं कि दूसरी तरफ से आप खुद में कमांडर है लडाई की आप और आपके जो सब क्लोज लोग हैं वो जो है लडाई के बारे में सोचनी की जगे या शायद आराम ही कर लीजे उसकी जगे पर आप बैठे हुए घंटों घंटों यग्य में तो ये कैसे कैसे चलेगा हाँ इसका काफी विवरंट दिया था और वो एक बता था बहुत फेमस गणपती मंदिर था वहाँ पर जहासी में जिसके बहुत दूर दराज से लोग आते थे वहाँ पर पूजार चना करने के लिए और कैसे अंग्रेजों ने जब अटेक किया तो उसको ध्वस्त कर दिया बचा उसका इस अटेक के बाद तो खेर तो काफी समय बिताते हैं वो वहाँ पर और उनकी जो फैमिली है वो लक्षमी भाई से उनकी बातचीत भी होती है तो काफी मतलब परसनल लेवल पर भी जानते हैं वो रानी को काफी विवरंट देते हैं कैसे उन्होंने कोशिश की अंग्रेजों को खदेडने की पर उसमें उन्हें सफलता नहीं मिल पाई और अंत में उन्हें छोड़कर जाना पड़ा जहासी और वो और एक जगह पर चली गई उसके बाद तो यह जहासी के हालात थे हैं और इसमें सबसे सही चीज़ कि जब जहासी में फिर जो वो यह मे में है एक हारे हुए शहर में एक आम आदमी की कहानी वो अकसर मिलती नहीं क्योंकि या तो वो राजा होते हैं तो राजा तो भाग जाते हैं या जैसे वो बिठूर में भी दिखता है नाना जी जो है वो नाना जी पेश्वा उनको पता होता है बिठूर के उपर वाट लग author ने और first hand describe करी कि ये क्याती थी ये रोहित ये आप बताईए हाँ तो ये कहते हैं कि इस loot part का उन्होंने नाम दिया है vision लोगों से बात हो रही है कि भई अब जासी की रानी तो निकल गई है vision होने वाला है और इस vision में पहले दिन जो भी पांच साल की उम्र से 80 साल की उम्र के बीच के बीच के मुझे रोहित लगता है ये vision word ना invasion का बदलावा रूप होगा हो सकता है हो सकता है जैसे agreement बदल के गिर्मीटिया बन जाता है वैसे invasion बदल के vision बन जाता है लेकिन जो इसके जो details है इसकी वो बड़ी ही भयावा है मतलब काफी एक जैसे लिखा गया है ना कि पहले दिन ये करेंगे तो पहले दिन 5 से 80 साल के जितने पुरुश होंगे सब को मार दिया जाएगा तो आप दिखो मत और दूसरे दिन होगा गोरी पल्टन का काम उसको हाथ नहीं लगाएंगे क्योंकि दूसरे दिन जो काली पल्टन आएगी काली पल्टन और गोरी पल्टन उन्होंने कहा है कि गोरी पल्टन अंग्रेजों की और काली पल्टन जो रियासतों की है तो उनका दिन होगा दूसरा दिन होगा कि अब वो पीतल, तामबा इस तरीके की चीज़ लूटी जाएगी फिर जो तीसरा दोन होगा उस दिन कपड़ा लूटा जाएगा चौथे दिन अनाज लूटा जाएगा और चार दिन बाद यह हालत होगी कि किसी के पास भी अब कुछ नहीं बचाए और उन्होंने एक चीज़ और बताएगे कि बखर जैसा शब्दू यूज किया है कि मोटी-मोटी दिवारे होती थी घरों की बुंदेलखंड एरिया में क्योंकि यह जहां से बुंदेलखंड का हिस्सा है चोरियां बहुत होती थी तो दिवारे इतनी मोटी बनाई जाती थी कि उसके अंदर आप खुद रह सकें और कुछ सामान भी रख सकें अच्छा तो जब भी रोहित चोरी से जादा मुझे लगता है डकैती का डर था और इसलिए डकैत लोगों से बचने के लिए एक बखर जैसा एक hidden room जैसा बना के रखाता हूँ और मतलब कई जैसे लकनों में अगर आप बड़ाई मामबाडा वगर गए हूँ तो वो ऐसे हैं जिसे भूल भूलाईया भी कहते हैं कि आज भी आप उनकी दिवारों के बीच में चल सकते हैं इतनी मोटी-मोटी दिवारे होती हैं कि आप पूरा जा सकते हैं आपको पता नहीं चलेगा कि बाहर एक पूरा आहता है पर आप अचली दिवारों के बीच से जा रहे हैं तो इसी तरीके से उन्होंने बखर बनाय हुए थे जिसमें कि वो उस समय जब ये लूट पार्ट हो रही है आप छुपके पूरे दिन वहां रहो जब शाम को सब चले जाएंगे तब आप बाहर निकलो तो ऐसे एक बखर में खुद विश्णो भट गोड से भी चुपकर बैठे रहते हैं जब ये लूट पार्ट चल रही होती है अंग्रेजी सेना की और मुझे ये भी लगता है सौरब और रोईद की अंग्रेजों ने इतना भयावर बदला लिया था शायद क्योंकि ये जो बीबीगर मैसेकर जो हम लोगों ने बात की उसके बाद एक स्लोगन भी दिया था अंग्रेजों ने की रिमेंबर कॉन पोर ऐसे करके क्योंकि ये बहुत ही अनप्रिस्टेंटेट था जो वहाँ पर हुआ था तो बहुत रोश्टाउन में की इसका बदला लेंगे तो इसलिए जब अटैक हुआ जासी वगरे दूसरी जग़े पर तो उनोंने बहुत ही मतलब भूस ब्रूटन लेकिन प्रडे मेरेको ये लगथा है कि जो इस तरीके का इतना जबर्दस कनवेंशन है कि पहले दिन क्या लूटा जाएगा दूसरे दिन का वो तो उन्होंने अपनी बरबरता में निकाला क्योंकि उन्होंने भी बहुत मार काट करी उसके बाद लेकिन ये जो है मुझे लगता उस जमाने की लड़ाई का हिस्सा था लड़ाई में आते भी इसलिए थे कि अगर हम जीते तो एक कहते हैं कि भी जीत का बटवारा है तो ये जीत का बटवारा इस तरह से है कि भी अब जीत गए है और बटवारा ऐसे है कि भी जो सीनियर लोग है उनको ये मिलेगा जुनियर लोगों को ये मिलेगा तो उन्होंने ऐसे कर दिया था कि भी आपस में बंदर बाट नहीं हो तो एक तया कर लिया कि कौन क्या क्या चीज लूटेगा ये इसको भी उन्होंने ठीक से तो ये और ये मुझे लगता है शाद ये अग्रेजी सिना के बारे में ऐसा बोला शायद जहाँ पर मराथा सिना चीतती होगी वहाँ पर भी सेम होता होगा शायद ऐसा ही होता होगा जो है वो बैक इन प्लेस वही लूट का समान फिर उनी लोगों को बेचा जाएगा जिनसे वो लूटा गया है और वो कहते भी है कि नोटिस लगा दिया गया था ब्रिटिश ने उसके बाद कि ठीक है अब आप अपने जीवन चरिया वापस शुरू कर दीजिया नॉर्मल डेस क्योंकि हो गया है जो हमको करना था हो गया है तो ये एक तरह से लूट जो है वो काफी और्गनाइस लूट और वो निलामी की बात भी करते हैं सौरब इसमें की जैसे जासी के जो रॉयलस अर्टिफट्स है उसके बाद गया है जो इसके बाद तो ये रॉयलामी में किन लोगोंने खरीदा जो ढ़ी जासी के रॉयलसरे जूरू कारीदा दिजिद और लोग उने भी हए बिलकुल बि लग्याद यह एक बात हो गई इस बारे में मैं एक और डिस्कस करना चाहता हूँ जो रोहित आपने बात की चोरी चक्कारी की डकैती वग्रे की तो इसके बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि शायद वह थोड़ा अप्रिशेटिव है ब्रिटिश रूल का कि वह खहते कि around में अंग्रेज जो हैं वो basically क्या करते हैं कि कहीं पे भी अगर किसी एरिया में चोरी हो रही होती है तो उसको collective responsibility बना देते हैं आपके गाओं के आसपस डखैती पड़ी तो आपका पूरे गाओं को हम जला देंगे आखे उनको लगता है कि सकती है पर मैंने देखा उस जमाने के शायद standards के हिसाब से उनको लगता होगा ये तो काफी collective punishment तो हम आज के जमाने में हम बहुत खराब चीज मानते हैं विश्णुभट जो है वो मानते हैं कि ये सकती के बिना कैसे law and order होगा और compared to जो हिंदुस्तानी शासक हैं अंग्रेज लोग जो है इस चीज को ज्यादा अच्छे से control कर पा रहे होते हैं हाँ वही बरबरता की वज़े से क्योंकि वो कहते हैं कि एक दो बार तो ऐसा हुआ भी वो challenge टेस्ट भी किया किसी ब्रिटिशर ने कि उन्होंने एक ब्राम्मन के रूप में चले गए और उन्होंने टेस्ट किया कि यहां पर चोरी होती है कि नी फिर जब चोरी हो गई उस village में तो फिर वापस उन्होंने काफी वहां के 5 से 80 साल के उमर के जो लोग थे उनको सब मर्दों को वापस मौत के घाट उतार दिया तो वो कहते हैं कि इस बरबरदा की वज़े से शायद villagers भी थोड़ा कुशिश कर रहे थे कि चोरी ना हो और ऐसी बारे में फस भी जाते हैं खुद विश्णूबट गोड से वो जा रहे होते हैं गाव में और गाव के लोग उन्हें अंदर नहीं आने देते गाव में और व दिले वो काफी पूछताच करते हैं उनसे ये मुझे काफी काफी इंटरस्टिंग ये भी चीज लगी कि और शायद एक तरह से उनका मुझे appreciation दिख रहा था कि लगता है कहीं पर वो जो एक तरह से tone में दिखता है कि उनकी sympathy तो हिंदुस्तानी शासकों के साथ है लेकिन उन उनको लगता है कि competency जो है वो Britishers के पास थी दोनों चीजों में लड़ाई में भी administration में भी वो काफी जगों पर ये चीजें मेंशन करते हैं तो वैसे तो लड़ाई के बारे में तो और भी details ही जैसे वो कालपी की लड़ाई है उसके बारे में भी जिक्र करते हैं जैसे ताट वहां पर भी एक resistance होता है लेकिन वह successful नहीं रह पाता और Britishers वहां भी काफी inroads बना पाते हैं तो फिर जो विश्नुबद गोड से और उनके कागा है वो अपनी जर्नी कंटिन्यू करते हैं फिर यहां से जाते हैं आयोध्या के बारे में भी एक बात है वो पहुंचते हैं आ वहां पर कुछ बचा नहीं है वहां पर सिर्फ एक platform था जिसकी काफी लोग आके पूजा करते हैं तो मुझे काफी interesting लगा मतलब यहीं चीज है जहां पर primary sources इतने useful है ना उन्होंने देखा जो उन्होंने mention किया अब हम आज की data लोग कुछ भी कहानी पहले की बनाते रहते है और वो obviously सच है सच होती नहीं है अकसर पर ठीक है तो इनकी इसलिए जो यह book है वो मेरे को काफी महतोपूर्ण लगती है कि उन्होंने इतनी चीजें जो लिखी देखी खुद की आखों से देखी हुई जो लिखी है जो खुद से सुनी है तो at least second hand है at max कि लोगोंने हाल फिल तो जो जिस लक्ष के साथ वो गए थे जितनी बार भी उनको कुछ पैसे मिलते हैं धार में या फिर रानी जहांसी से वो हर बार कहीं न कहीं लूट लिये जाते हैं और end में सिर्फ वो घर जो है गंगा जल लेकर पहुंचते हैं वो भी मुझे बहुत honest लगते हैं वो बता देते हैं कि उनकी मटकी तूट जाती है और इवन वो गंगा जल भी उनको बीच में कोहीं गोदावरी या कहीं से वो दोबारा भरते हैं और बोलते हैं ये दक्षन क कि गंगा है करके वापिस ले जाते हैं वो पानी लेकिन वो इसलिए वो इंसिदेंट देखके मुझे लगता है कि वो बहुत honest narrator है और इसके साथ ही ये लगता है कि पूने में रहने वाले लोग जो कि जिनके लिए उस समय के North India, Hindustan जाना इतना दुशकर है लेकिन उनको मेरे कहल से हम बात भी कर सकते हैं कि जो एक गदर के बाद क्या हुआ ब्रीफ में मतलब ज्यादा तर हमारे शुरुताओं को पता ही होगा लेकिन obviously अंग्रेस जीत जाते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि ये जो इतनी बड़ी लड़ाई होती है वो चाहे होचपोच तरे से होती है चाहे leadership की problem होती है या जो भी होता है लेकिन उसका असर कम नहीं होता है हिंदुस्तान के उसका असर काफी होता है एक तो East India Company खतम हो जाती है बहुत बड़ा असर उसका और उसके 20-25 साल के बाद में तो Company bankruptcy हो जाती है तो हिंदुस्तान तो उनके हाथ से निकल ली जाता है एक वो खतम हो जाता है ना हम किसी पर आक्रमन करेंगे और ना ही किसी की territory लेंगे अब जहां 1857 में अमिन लक्षमी बाई और चाहे नाना साहिब बगारा अपनी territory नहीं बचा पाते हैं लेकिन उसके बाद वो बाकी सब राजाओं की territory बचा लेते हैं उसके बाद अंग्रेज ल इन्डियन नेटिव स्टेट्स जिसे वो कहते हैं जो पाथ सो साथ नेटिव स्टेट्स से जिसे मिलाया गया भारत में 1957 में वो मतलब उनका हर जगह पर एक जैसे मैसोर हो या अलग जगह पर हो वहांपर एक resident होता है और army वगरे Britishers की रहती है लेकिन बाकी जो normal कामकाज है जो Indian rulers है वह ही चला रहे होता है तो वो एक बड़ा change administration उनके पास रहता है उन्होंने अपनी दे रखी होती उनको और जो भी उन्होंने अपना अपस में relation बना रखा होगा इतना tax हम तुमको देंगे लेकिन at least interference उसके बाद में खतम हो जाथा क्योंकि even 57 से पहले भी जासी का भी वैसा ही status था resident तो था ही उनको कोई उससे अपत्ती भी नहीं थी वो तो बचाते थे कि हमें रहने दो भई जैसे हम है उतना ही चाहा ही रहते राजा लोग हिंदुस्तान के राजा भी कोई बहुत ज़्यादा नहीं चाह रहे थे वो सिर्फ कह रहे थे हमको रहने तो हमारी इज़त रख लो थोड़ी सी इज़त रख लो और धरम में interfere मत करो तो वो भी अंग्रेज लोग करते हैं धरम में interfere नहीं करते दूसरा जो उनकी policy में और काफी एक important चीज होती है उसके बाद Queen Victoria का जो फर्मान है वो तो बहुत important फर्मान माना जाता है जिसमें वो promise करते हैं कि हर हिंदुस्तान का नागरिक को एक law के सामने equal status दिया जाएगा जो की पहले नहीं था चाहे वो किसी भी principality का हो चाहे कुछ भी हो तो एक British India की तरफ से extra rights मिलते हैं हर citizen को तो इस तरह से काफी बदलाव मतलब ऐसा नहीं कि उसके बाद फर्मान आता दूसरा और दूसरा जो एक बड़ा फर्मान आता है क्योंकि इतना ज्यादा violent repercussion हुआ इस गदर का तो ये भी एक था और दूसरा मुझे लगता है कि अंग्रेजों ने काफी उससे सीख भी ली कि उस समय हिंदू-Muslim इतना मिल करके लड़े इनके खिलाफ कि उसके बाद उन्होंने काफी दिमाग लगाया कि अब इन लोगों को आपस में कैसे लड़ाया जाए ये एक बहुत बड़ी सीख थी जो अपार्ट फ्रम जो उन्होंने पॉजिटिव काम किये इन्होंने ये भी सोचा कि कैसे अपने राज्य को मजबूत करना है उट डालो शासन करो की नीती उसके बाद से ही आनी शुरू हुई ये वो पहले भी वो करते थे क्योंकि आपस में मतलब आप जैसे सिंधिया और जहांसी वाँ जो भी एक्जिस्टिंग आपस की लड़ाई थी वो उसका फायदा हमेशा उठाते थे लेकिन रिलिजिस्टिंग लड़ाई का नहीं उनको ने शायद ये एक नया एंगल धूंडा कि भई ये भी एक एंगल हमको करना चाहिए कि रिलिजिस्टिंग लड़ाई भी कराई जाए यहाँ पर इसके बिना हमारा काम नहीं चलेगा यह तब लोग क्यों एक साथ मिल करके हमारे साथ लड़ रहे हैं और कई जगह पर आप देखेंगे मैं पढ़ा था कि 1918, 1861 और इकतर में जो जनगर्णा की तो इन्होंने जातिवाद को बढ़ाने की कोशिश की कई ऐसी जातियां थी जैसे कुमहार, माली, जुलाहा यह सब इन्होंने उस जनगर्णा में उन्हें नीचे जाती के तौर पर दिखाया तो ऐसी कई सारी चीजे हैं जो उन्होंने काफी सोच समझ करकी शिक्षा के उपर भी बहुत काम किया हमारी बिलकुल, उन्होंने काफी लेसन लिये कि हिंदुस्तान को कैसे चलाना चाहिए उन्होंने इसके काफी लेसन लिये और दूसरी साइट तो मेरे कहल से कोई लीडरशिप थी नहीं तो मेरे कहल से हिंदुस्तानियों ने उसके कम हिंदुस्तानियों ने एक ही लेसन लिया कि अब मुह बंद रखते हैं थोड़े टाइम के लिए जो कंपनी बहादूर नाम की जो जो नाम दिया गया था इस्ट इंडिया कंपनी का तो उसका जो वर्चस्व था वो पता बड़ा कि वो बहुत पावरफुल है उनके बास बहुत सारे नए नए आम्स और अम्यूनेशन है तो उसकी वज़े से थोड़ा डर गए वो विश्णू भट काफी उल्टा लिखते हैं जैसे वो एक तो लड़ाई में स्पेसिफिकली मेंशन करते हैं कि दोनों साइट्स के पास में सेम टाइप की वेपन्स थे सिर्फ एक फरक था उनकी टैक्टिक्स और उनके डिसिप्लिन का कोई और फरक नहीं था दोनों साइट्स के पास में सेम तरीके के वेपन्स थे क्योंकि वो लोकल ही वेपन्स बन रहे थे या फिर अगर वो योरोप से खरीदते थे तो हिंदुस्तान के लोग भी योरोप से खरीद सकते थे सिर्फ इंग्लेंड से थोड़ी आती थी ये चीज़ें और ना वैपन्स और इवन ट्रेनिंग वेगरा भी आप देखोगे तो इवन उससे पहले भी जितने भी हिंदुस्तानिश आ सकते सब के पास में कुछ न कुछ योरोपियन ट्रेनर्स रहते थे उनकी आर्मी वेगरा में हाँ जैसे टीपू सुल्तान ने भी फ्रांस की मदद ली थी मराठा लोगों के पास भी योरोपियन लोग रहते थे इनका भी मैंने पढ़ा है रंजीत सिंग वेगरा के पास में भी जर्मन लोग थे कुछ तो ये सब लोगों के पास में उस समय तो बहुत कॉमन था मर्सिनरी बिसिकली पैसे के लिए लोग लड़ाई करने का तो लोग पैसे के लिए हर्जे के जाते थे लड़ाई करने तो बहुत सारे योरोपियन हिंदुस्तान आते थे पैसे के लिए लड़ाई करने और पैसा के लिए काम पैसे जो भी पैसे देता था उसके लिए काम करते थे रानी जहांसी के पास लेड़ हजार अफगानी सानि और उन्होंने ये भी लिखा है कि क्योंकि सारे की सारे रजवारे थे नाना साहिब, जहांसीरानी, तात्या टोपे, ये सब एक हो गए थे, तो actually by the number, जितनी सेना थी और सामर्थ था, ये हमारे भादी राजाओं के पास ज्यादा था, पर क्योंकि एक लक्ष नहीं था, और ए तात्या टोपे को कई राजवारे नहीं मानते थे, राजा और राजपुरुष, तो इसलिए उनकी बाते उतनी नहीं मानते थे, और जो विद्रोही सैनिक थे, वो भी अपने राजा और अपने लीडर्स की बाते उतनी नहीं मानते थे, तो discipline I think जो बहुत बड़ी कीज रही और in fact training भी काफी common थी, प्रणे, in fact उसने बहुत अच्छा notice कि हम दो इस मामले में विश्नु बड़ काफी observant writer भी है, वो लिखते थे कि even training क्यूंकि काफी सारे सैनिक इस साइट में mutiny करके आये थे ना, तो वो तो अंग्रेजों के ही train कि हुए थे, और उन्होंने सबसे पह वेपन्स में किसी चीज में कमी नहीं थी दोनों में, सिर्फ एक ही कमी थी, इस साइट में just discipline था ही नहीं और दूसरी साइट में just army थी, वो बहुत discipline थी, कि जो officer carder था, वो बहुत discipline था, और इधर officer carder मेरे ख्याल से officer carder के नाम पे राजा लोग थे न, वहाँ पे trained officers थे, हमा हैं, वो काफी जबर्दस general माने जाते हैं, अंग्रेज लोग उन से काफी खौफ खाते थे, लेकिन इस तरह के का personal charisma होगा, किसी किसी में, या personal talent होगा, लेकिन ऐसा नहीं है कि तातिया टोपे जैसे 5000 लोग होंगे न, जैसे अंग्रेजों के पास थे, अंग्रेजों के पास सातिया टोपे लेवल के नहीं होंगे शायद, पर जो भी मतलब लेकिन well-trained second officer carder होगा, जो की हजारों में था, नहीं बही, तो शायद company bahadur का मतलब, उनका जो structured army था, कैसे मतलब कियों कितना battalion होगा, वो कितने लोग control करेंगे, वगेरा, जो ये structure था, उसकी वेज़े से व open field में, अगर सब लोग उनने एक साथ गोली नहीं चलाई, अगर लोग officer की बात मानने बिना भाग गए, या rank break कर दिया आपने, तो आप हार जाएंगे, ये छोटी-छोटी चीज़ों से आप लड़ाई हार सकते थे उस time पे तो, जो उस time के लड़ाई के tactics थे, तो ये battlefield commander वा mutiny कर रहे थे, stanic, तो अंगरे जोने एक list निकाल दी थी, कि ये जो भी mutiny किये हैं, लोग उनको arrest कर लिया जाएं, तो वो कहते हैं कि लोग दूसरे शहर में चले जाते थे और अपना नाम बदल के रहने लग जाते थे, तो उसकी वाज़े से वो बच्चाते थे, हाँ, हाँ काफी लोग इदर उदर, बहुत लोग बनाता से जाके सादुवादू बन गए हमें, तो ये तो बड़ी इंटरेसिंग बादी, तो ठीक है, फिर कहानी इस तरीके से, जैसा रोहित ने कहा, वो पैसा तो नहीं कमा बाते, जिस उद्देश से उत्तर भारत गये थे, वो तो उन्हें नहीं मिलता, पर वो फिर घूमगाम के ये जो गंगा का पानी लेकर आते हैं, और उसकी वज़े से उनके काफी प्रतिष्टा बढ़ती है, कोंकंड में उन्हें जाना जाता है, और ये कहानी वो काफी लोग को बताते हैं, और वही कहानी कई सालों बात एक किताब क के रूप में अवतरित होती है, जिसे हम लोग पढ़ रहे थे और हम लोग उन्हें वो ट्रांसलेशन पढ़े और आपके साथ डिसकस किया, तो और कोई पॉइंट था सौरब और रोई, जो आप मेंशन करना जाएंगे, ने ने, I think काफी हमने मेंशन किया और हमने, मैं अप अप में वो बहुत बढ़िया है, हम लोगों ने मिरिणाल पांडे जी की ट्रांसलेशन को ज़्यादा यूज किया है, पर हिंदी में अमरितलाल नागर जी ने भी ट्रांसलेट किया है, बुक को जो लोग हिंदी में पढ़ना चाहें, तो वो दोनों उन्हों बहुत कहानि, मतलब गाथाकार है, उन्होंने अपनी कहानी स्वयम बहुत अच्छे से लिखी है तो मैं तो सोचता हूँ ये बुक हर एक को मतलब ऐसी दूरलब किताब है ऐसा और कुछ नहीं है हिंदुस्तान में इस टाइप का, मेरे हिसाब से हर हिंदुस्तानी को पढ़ने चाहिए और मराठी में भी है किताब चिंतामन वैदिक ने पब्लिश की थी ये किताब 1907 में तो वो भी अवेलेबल है इंटरनेट पर आप मराठी में पढ़ना चाहता है तो मराठी में पढ़िये इसे तो इसी बात पर अंत करते हैं इस एपिसोड का बहुत बहुत शुक्रिया रोहित बहुत मज़ा आया आप जॉइन कर पाया हमें और ये इंटरेस्टिंग किताब की थोड़ी सी जल्ट हमने ली और डिसकस किया तो मज़ा आया थैंक यू मुझे भी बहुत मज़ा आया उसे बात करके बहुत बहुत धन्यवाए उमीद है आपको भी मज़ा आया ये पॉड़कास संभव हो पाया है तक्षशीला इंस्टिटूशन के सपोर्ट के कारण तक्षशीला पब्लिक पॉलिसी में शिक्षा और अनुसंधान के लिए स्थापित एक स्वतंत्र संस्था है आप दुनिया के किसी भी कोने में हो आपकी उम्र कुछ भी हो अगर आप पॉलिक पॉलिसी विदेशनीती या टेक्नोलोजी गवननेंस में रुची रखते हैं तो तक्षशीला की वेबसाइट तक्षशीला.org.in पर उनके कोर्स को जरूर चेक कीजिए और अगर आप पॉलियाबाजी में शामिल होना चाहते हैं तो हम से कनेक कीजिए पॉलियाबाजी at gmail.com पर या फिर at पॉलियाबाजी ट्विटर पर शुक्रिया पॉलियाबष पॉलियाबाज कीजिए and we've been doing a bunch of interesting conversations about different pop culture things that you might want to check out during the pandemic. Do give it a listen. I'm sure you'll enjoy that. And with that, I hope to see you again next week. Entertainment is like food for the brain. It's a window to culture and a great way to understand the world around us. The internet has changed what it means to be an entertainer, creating new storytellers with millions of fans. It has spawned a new breed, the story sellers, those behind the scenes creating the business for this ecosystem. They work with brands, platforms and channels who are keen to capitalize on an audience hungrier than ever for more stories. I'm Vineet Kanabar and I have a ringside view to how stories are told and sold. On my show, I bring you creators, artists, executives and marketers for a freewheeling conversation around the business of entertainment. Tune in to storytellers and story sellers for personal stories, analysis and criticism every Thursdays as I talk to the brightest minds telling or selling great stories today. Not everyone here is those with no attention to other stories. They work with no fans as we have no relatives because the best way is used to inform their carefertüls and great stories. we can find this story to do the best way put when Schneem share and size as we are the soldiers theEO one